नमस्कार, स्वागत है आपका NewZ World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। नजर डाल लेते हैं खास खबरों पर। उत्तर भारत के अधिकतर राज्यों में कड़ाके की ठंड के बीच नए साल की शुरुआत के साथ बारिश का सिलसिला जारी है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में लगातार तीसरे दिन मौसम का मिजाज बदला है। दिल्ली के कई हिस्सों में बारिश हो रही है। Mausam Vibhag के मुताबिक पूरी दिल्ली और एनसीआर के कुछ इलाकों में अगले दो से तीन घंटे में बारिश की संभावना है। Mausam Vibhag ने पांच जनवरी तक बारिश और फिर उसके बाद शीतलहर की चेतावनी जारी की है। के मुताबिक सात जनवरी के बाद दिल्ली के तापमान में गिरावट आने से ठंड बढ़ जाएगी। Mausam Vibhag के अनुसार फिलहाल ऐसे मौसम से अभी राहत की उम्मीद नहीं है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से दिल्ली के उत्तर पश्चिम इलाके, उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद, नोएडा समेत हरियाणा के कुछ भागों में रुक रुक कर बारिश का सिलसिला जारी है। मौसम का जायजा लिया हमारी संवाददाता नेहा परिहार ने।
एक कहावत है, माहा न पोहो ठंड हवा की हो, और ये साबित कर दिया है इस बेमौसम बरसात ने। इससे पहले भी एक दिन बारिश के बाद भले ही सूर्यदेव ने महज कुछ घंटों के लिए अपने दर्शन दिए हो, लेकिन इस बेमौसम बरसात का लोगों को डर हो या ना हो कि ऑफिस जाना है या नहीं, लेकिन इस बरसात ने ये तो साबित कर दिया है कि ठंडी जारी है और ठंड का प्रकोप भी जारी है।
नेपाल के राजनीतिक संकट में एक नया मोड़ आता दिखाई दे रहा है। पीएम केपी शर्मा ओली ने स्पष्ट संकेत दिए हैं कि वह विपक्षी नेपाली कांग्रेस के नेता शेर बहादुर के साथ हाथ मिला सकते हैं। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के उप मंत्री के नेपाल से खाली हाथ लौटने के बाद अब देश के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ड्रैगन को एक और बड़ा झटका देने की तैयारी में हैं। नेपाली कांग्रेस के चीफ शेर बहादुर और ओली के बीच डील होती दिखाई दे रही है। नेपाल का सुप्रीम कोर्ट अगर प्रधानमंत्री के संसद को भंग करने के फैसले को खारिज कर देता है तो ओली अब पुष्प कमल दहल प्रचंड को झटका देते हुए शेर बहादुर के नेतृत्व में नई सरकार बना सकते हैं। नेपाली कांग्रेस परंपरागत तौर पर भारत समर्थक पार्टी मानी जा रही है, जबकि चीन ने नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी में एकता बरकरार रखने पर जोर दिया था। काठमांडू पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी से जुड़े महिला संगठन की एक नेता ने बताया कि ओली ने नेपाली कांग्रेस के साथ गठजोड़ का स्पष्ट संकेत दिया है। ओली ने महिला संगठन का एक ज्ञापन स्वीकार करते समय कहा था कि संसद के बहाल होने की संभावना न के बराबर है। उन्होंने महिला नेताओं से कहा कि वे चुनाव की तैयारी करें। आयकर अधिकारियों की एक टीम सोमवार को बेनामी संपत्ति मामले को लेकर कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के दामाद और पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा के पति रॉबर्ट वाड्रा के कार्यालय पहुंची। सूत्रों के मुताबिक पूर्वी दिल्ली के सुखदेव विहार स्थित वाड्रा के कार्यालय पहुंची टीम इस मामले में उनका बयान दर्ज किया। रॉबर्ट वाड्रा को आयकर विभाग ने पहले भी बयान दर्ज करने के लिए समन किया था, लेकिन तब उन्होंने कोरोना वायरस का हवाला देते हुए बयान दर्ज नहीं कराया था। बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय ने पिछले साल जुलाई में वाड्रा के करीबी आर्म्स डीलर संजय भंडारी के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का एक नया मामला दर्ज किया था। रॉबर्ट वाड्रा की लंदन में लगभग 12 मिलियन पाउंड की संपत्ति से जुड़े मामले में पहले ही जांच चल रही है। ये संपत्ति कथित तौर पर उन्हीं की है। 2018 में दर्ज इस मामले में प्रवर्तन निदेशालय द्वारा उनसे बड़े पैमाने पर पहले ही पूछताछ की गई है। वाड्रा ने कहा है कि यह मामला राजनीतिक प्रतिद्वंदिता से प्रेरित है। ब्रिटेन ने अपने नागरिकों को कोविड 19 के खिलाफ ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन कोविशील्ड का टीका लगाना शुरू कर दिया है। सोमवार को ऑक्सफोर्ड के एक अस्पताल में बयासी वर्षीय डायलिसिस के मरीज को इसकी पहली खुराक दी गई। दरअसल ब्रिटेन ने हाल ही में इस वैक्सीन के आपातकालीन इस्तेमाल को मंजूरी दी थी, जिसके बाद सोमवार से इसे वहां टीकाकरण अभियान में शामिल कर लिया गया। पुणे स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया इस वैक्सीन का उत्पादन कर रही है। वैक्सीन लगवाने के बाद ब्रायन पिंकर ने कहा कि वह बहुत खुश हैं। वो ऑक्सफोर्ड में ही पैदा हुए थे और उन्हें गर्व है कि इस वैक्सीन को ऑक्सफोर्ड में ही विकसित किया गया है। उन्होंने कहा, मैं अब इस साल के अंत में अपनी पत्नी श्रेले के साथ शादी की अड़तालीसवीं सालगिरह मनाने का इंतजार कर रहा हूं। ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन कोविशील्ड को भारत में भी मंजूरी मिल गई है। Drugs controller general of India ने रविवार को कोविशील्ड और भारत बायोटेक की वैक्सीन कोवैक्सीन दोनों को आपातकालीन इस्तेमाल के लिए मंजूरी दी। माना जा रहा है कि अगले हफ्ते भारत में टीकाकरण अभियान शुरू हो जाएगा। फिलहाल खास खबरों में इतना ही। जुड़े रहिए NewzWorld India के साथ। नमस्कार।